दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, the length of a rod moving with velocity equal to 0.8 c would be modified if the proper length is equal to 100 centimeter. The modified length of this moving rod would be equal to. दोस्तों यहाँ पे मॉडिफाइड लेंथ या मूविंग लेंथ हमको निकालना है, मतलब एल निकालना है। और रेस्ट लेंथ जो है दोस्तों एल नॉट यानी प्रॉपर लेंथ जिसको बोलते हैं वो दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, 100 सेंटीमीटर। और अपने क्वेश्चन में कह रहा है कि वेलोसिटी कितना है, देखिए वेलोसिटी भी दिया हुआ है 0.8 सी। वेलोसिटी दोस्तों कितना दिया हुआ है, 0.8 सी। अपने को मॉडिफाइड लेंथ एल निकालना है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अपन यहाँ पे क्या करेंगे, लेंथ कॉन्ट्रैक्शन का फॉर्मूला लगाएंगे और बहुत ही इजीली इसको सॉल्व कर लेंगे। ओ सिट, यहाँ पे भी हमने आंसर स्किप किया है। बच्चों एल का फॉर्मूला कितना होता है, L is equal to L naught under root one minus V square by C square, ठीक है। एल नॉट का वैल्यू बस बच्चों कितना दिया हुआ है, 100 centimetre, 100 centimetre under root one minus V square by C square. बच्चों भी है 0.8 सी का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा 0.8 सी का स्क्वायर करेंगे तो 0.64 बाई सी स्क्वायर, और नीचे में क्या है C square, C square C square गया, ये 0.64 है। 1 माइनस 0.64 कितना हो जाएगा, 0.36, तो यहाँ पे बच जाएगा अंडर रूट 0.36, ठीक है। अंडर रूट 0.36 का वैल्यू दोस्तों कितना हो जाएगा, 0.6 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि 36 का रूट 6 होता है, ठीक है। तो बचेगा क्या यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ एल नॉट जो 100 था बच्चों, और ये अंडर रूट 0.36 का वैल्यू कितना हो जाएगा, 0.6। तो 100 इंटू 0.6 कितना होता है बच्चों, 60 होता है। तो हमारा जो मॉडिफाइड लेंथ होगा वो कितना होगा, 60 सेंटीमीटर। आप देख सकते हैं कि जो हमारा रेस्ट लेंथ था बच्चों, प्रॉपर लेंथ था एल नॉट, वो 100 सेंटीमीटर था, और जो हमारा मॉडिफाइड या मूविंग लेंथ है वो कितना है, 60 सेंटीमीटर। इससे कंक्लूजन क्या निकला कि जो मूविंग लेंथ होता है वो कम होता है रेस्ट लेंथ से, और इसीलिए इस फार्मूला का नाम है लेंथ कॉन्ट्रैक्शन। मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट जिसका लेंथ अगर एक्चुअल लेंथ एल नॉट है और वो अगर भी वेलोसिटी जो स्पीड ऑफ लाइट के आसपास हो उससे मूव करता है तो उसकी जो लेंथ है वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है, मतलब एक्चुअल लेंथ से कम, हमेशा कम ही होती है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा, आप खुद से इसको सॉल्व कर लें। इसका सही ऑप्शन क्या होगा बच्चों, option B, that is 60 centimetre. आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
बढ़िया क्वेश्चन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। The ground state eigenfunction for a linear harmonic oscillator in terms of alpha is equal to root under mk by h cut square, where k is force constant and m equal to mass of the linear oscillator. देखिए बच्चों, आपको जो हार्मोनिक ऑसिलेटर पढ़ाया गया होगा उसमें जो ग्राउंड स्टेट का वेव फंक्शन है, अगर अल्फा के टर्म्स में पढ़ाया गया है तो बहुत अच्छा, अगर नहीं पढ़ाया गया है तो m root under m k by h cut square के बदले आप अल्फा पुट कर दीजिए और आप बहुत आसानी से देखेंगे कि जो आपका ग्राउंड स्टेट वेव फंक्शन का वैल्यू आएगा वो ये आएगा, psi x is equal to alpha by root pi का पावर वन बाई फोर और e to the power alpha x square by two. तो ग्राउंड स्टेट वेव फंक्शन यही है दोस्तों अल्फा के टर्म में वन डायमेंशनल हार्मोनिक ऑसिलेटर का। बहुत ही सरल सा क्वेश्चन था। सॉरी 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 हाँ, ओ मुझे लगता है कि ये पावर यहाँ वन बाई फोर नहीं वन बाई टू होने चाहिए। जस्ट वेट, थोड़ा सा इसको हम क्रॉस वेरीफाई कर लेते हैं। मेरे सामने pdf पड़ा हुआ है, जस्ट वेट। हम्म, हाँ, अल्फा बाय रूट पाई का power one by two. Sorry दोस्तों, हमने यहाँ ऑप्शन ए बोल दिया आपको, ये ऑप्शन सी इसका सही है, psi x equal to alpha by root pi का पावर वन बाई टू ई का power minus alpha square x square by two. ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन है इसका सी, जो ग्राउंड स्टेट वेव फंक्शन है हार्मोनिक ऑसिलेटर का। बच्चों इसका ग्राफ कुछ इस तरह से होता है, इसको भी आप याद रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ग्राफ इसका आते रहता है। ये देखिए कुछ ग्राफ का नेचर है बच्चों ग्राउंड स्टेट का, आप अदर स्टेट का भी याद रखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है। आइए देखते हैं next question. In hydrogen atom energy spectrum the Brackett series are there where the transition take place from higher orbits to. कह रहा है कि जो hydrogen atom spectrum energy spectrum है दोस्तों, उसमें जो ब्रैकेट सीरीज है उसमें जो ट्रांजिशन होता है हायर स्टेट से कहाँ पे होता है, हायर स्टेट से कहाँ तक, मतलब मिनिमम स्टेट लोअर स्टेट क्या है। तो अपन देखते हैं इसका सॉल्यूशन दोस्तों। Lyman series, Balmer series, Paschen series, Brackett series, Pfund series, ये जो है ये क्या है, ऑर्डर है। ठीक है, लाइमन सीरीज के लिए एन वन वन होता है दोस्तों, बामर सीरीज के लिए एन वन टू होता है, पाशन के लिए एन वन थ्री होता है और ब्रैकेट के लिए एन वन फोर होता है। ठीक है, और N two five six seven and so on हो सकता है। ठीक है, यानी कि मिनिमम जो लोअर स्टेट होता है ब्रैकेट के लिए वो फोर होता है। ठीक है, यानी कि फोर्थ स्टेट तक में ही इसका मिनिमम ट्रांजिशन हो सकता है और ऊपर में वो फाइव सिक्स सेवन होता है। ठीक है, so transition take place between higher to fourth stationary orbit. अगर आप एनर्जी का ग्राफ भी देखेंगे दोस्तों ऐसे, तो आप वहाँ पे देखेंगे कि जो ये मान लीजिए ब्रैकेट सीरीज है एन इक्वल टू फोर है, तो आप देखेंगे कि फाइव सिक्स सेवन से ट्रांजिशन कहाँ पे होता है दोस्तों, फोर में होता है, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो ब्रैकेट सीरीज के लिए जो मिनिमम लोअर स्टेट है, जहाँ पे हायर स्टेट से जो ट्रांजिशन होते हैं वो कहाँ पे होते हैं, फोर्थ स्टेशनरी ऑर्बिट में होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों वो ऑप्शन, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है, that is the fourth stationary orbit. आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a particle of mass m is restricted to move in one dimension between two points such that x is greater than equal to 0 and less than equal to a. If the potential function is such that Vx equal to infinity and Vx equal to 0. Potential जो बच्चों अपना डिफाइन है infinity for x less than 0 and x greater than a, और 0 डिफाइन है potential for x greater than equal to 0 and less than equal to a। मतलब ये वन डायमेंशनल बॉक्स है दोस्तों, x लेस देन 0 होने पे पोटेंशियल इन्फिनिटी है और x ग्रेटर देन a होने पे भी इन्फिनिटी है। पोटेंशियल सिर्फ 0 से a के बीच में क्या है दोस्तों, 0 है पोटेंशियल इस रीजन में, ठीक है। One dimensional infinite potential box है दोस्तों। इसमें कह रहा है कि the particle will have discrete energy spectrum edge. तो पूछ रहा है कि एनर्जी स्पेक्ट्रम का इनमें से कौन सा एनर्जी का फार्मूला है, यानी एनथ स्टेट का कौन सा फार्मूला है। तो बच्चों आपको बताते चले कि एनर्जी का जो फार्मूला होता है वो आप पढ़े होंगे इनफाइनाइट पोटेंशियल वेल में, ई एन इक्वल टू होता है N square pi square H cut square by two M A square, क्योंकि अभी साइड लेंथ कितना है ए है तो टू एम ए स्क्वायर ही हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जो एन का वैल्यू अलाउड होता है बच्चों वो कहाँ से शुरू होता है, one two three and so on, zero allowed value नहीं होता है। लेकिन आप यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों कि एन का जो वैल्यू है वो जीरो से ले रखा है, कहाँ से ले रखा है, जीरो से। तब एनर्जी का मॉडिफाइड फार्मूला क्या हो जाएगा, तो आप ऑप्शन थ्री को अगर गौर करेंगे तो आप वहाँ पे देखेंगे कि इसी को हम क्या इस फॉर्म में लिख सकते हैं, यस। ऐसा जब आप लिखते हैं ऊपर वाला ये जो लिखे हैं तब एन वन टू थ्री अलाउड होगा, लेकिन जब आप एन जीरो वन टू थ्री लेंगे तब आपको एन स्क्वायर के जगह क्या करना पड़ेगा दोस्तों, एन प्लस वन का होल स्क्वायर करना पड़ेगा। आप इससे भी देख लीजिए सेम रिजल्ट आएगा।
एन का वैल्यू जीरो रखिए, तब देखिए यहाँ पे वन रखने से जो आएगा वही रिजल्ट आएगा। यहाँ पे नीचे वाला जब आप एन का वैल्यू वन रखेंगे तब जो रिजल्ट आएगा वो यहाँ पे जब टू रखेंगे तब आएगा। यहाँ पे जब आप टू रखेंगे तब जो आएगा वो यहाँ पे थ्री रखेंगे तब आएगा। समझ पा रहे हैं? तो एन स्क्वायर को क्या किससे चेंज करना पड़ेगा, एन प्लस वन का होल स्क्वायर से, तब आप एन का अलाउड वैल्यू जीरो वन टू थ्री ले सकते हैं। चेक कर लेते हैं एन का वैल्यू जीरो रख के। एन का वैल्यू जब जीरो रखेंगे तो ये बचेगा pi square h cut square by two m a square. यहाँ पे भी आप एन का वैल्यू वन रखिए जो फर्स्ट अलाउड है ग्राउंड स्टेट का, आपको क्या मिलेगा, pi square h cut square by two m a square. आप यहाँ पे फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए एन का वैल्यू आप कितना रखते हैं, यहाँ पे वन रखिए तो कितना हो जाएगा, four pi square h cut square by two m a square. यहाँ पे भी आप फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट के लिए टू रखेंगे तो टू रखेंगे तो क्या बन जाएगा, four pi square h cut square by two m a square. तो आप देख सकते हैं कि जब एन स्क्वायर को एन प्लस वन का होल स्क्वायर से अपन चेंज कर रहे हैं तब एन का अलॉट वैल्यू जीरो से भी अपन ले सकते हैं। जो ग्राउंड स्टेट होगा जीरो, वन होगा फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट, टू होगा second excited state and so on. तो इस तरह से हमारा जो सही एनर्जी का एक्सप्रेशन होगा इस सिचुएशन में, इस केस में, वो क्या होगा बच्चों, ऑप्शन सी होगा। Option C will be the correct option. बहुत ही बेवकूफ़ बनाया क्वेश्चन ने, थोड़ा सा ट्विस्ट किया, मेमोरी चेक किया। ये भी बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। A quantum particle moves in a three dimensional space with momenta p equal to px, py, pz and position r equal to xyz. The uncertainty in the measurement of position and momentum along z axis. Along z axis momentum और पोजीशन में बच्चों अनसर्टेनिटी बताना है। तो अनसर्टेनिटी कितना हो जाएगा z axis में, delta P Z into delta Z is greater than equal to h cut, ठीक है। और एच कट को ही क्या लिख सकते हैं, greater than equal to h by two pi. इस फॉर्म में भी आंसर हो सकता है एच बाई टू पाई या फिर एच कट, ठीक है। तो मेरे विचार से इसका ऑप्शन डी होना चाहिए, आप एक बार इसको रीचेक कर लें कंसेप्ट वगैरह से। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी होगा, फोर होगा। इसका सॉल्यूशन भी है, सॉरी वो भी मिट गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हाइड्रोजन एटम से। <clears throat> जैम में सिलेबस में नहीं है hydrogen atom, but B H U, J N U, jest and D U वगैरह में है। क्वेश्चन है, the electron of the hydrogen atom is in its ground state. If we use the standard integral zero से infinity e to the power minus x x to the power n d x equal to n minus one d x equal to n factorial, यहाँ पे एन माइनस वन छूट गया दोस्तों। The expectation value of r is, हमको आर का क्या बताना है, एक्सपेक्टेशन वैल्यू बताना है। तो देखिए थोड़ा हाइड्रोजन एटम में बहुत सारा कंसेप्ट चेंज हो जाता है बच्चों। हाइड्रोजन एटम में जो ग्राउंड स्टेट का वेव फंक्शन होता है साई वन जीरो जीरो, वो होता है one by root under pi one by A naught का पावर थ्री बाई टू और ई का power minus R by A naught, जहाँ पे ए नॉट क्या है दोस्तों, बोर रेडियस है, जिसका वैल्यू कितना होता है zero point five three angstrom, zero point five three angstrom. बच्चों किसी भी क्वांटिटी का, ऑब्जर्वेबल क्वांटिटी का एक्सपेक्टेशन वैल्यू अपन कैसे निकालते हैं आपको बताए हैं। Psi one zero zero R psi one zero zero, ये है उसका एक्सपेक्टेशन वैल्यू का फार्मूला। अपने को इसको वेव मैकेनिक्स में कन्वर्ट कर लेना है, इंटीग्रेशन में कन्वर्ट कर लेना है। देखिए हमने इसको इंटीग्रेशन में दोस्तों कन्वर्ट किया है। Expectation value of R over the entire volume भी मॉड साई का स्क्वायर हो जाएगा दोस्तों साई वन जीरो जीरो का, क्योंकि वेव फंक्शन रियल है, इसमें इमेजिनरी नहीं है, तो साई कंजुगेट साई क्या बन जाएगा, साई वन जीरो जीरो का होल स्क्वायर। और बच्चों ये जो हाइड्रोजन एटम है ये स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम का पार्ट है, स्फेयर है पूरा, तो इसका हम लोग यहाँ पे एक सिर्फ लेंथ dx लेके अपने को नहीं निकाल पाएंगे एक्सपेक्टेशन वैल्यू। यहाँ पे एक्सपेक्टेशन वैल्यू निकालने के लिए अपने को स्मॉल वॉल्यूम लेना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे जो इंटीग्रेशन होगा हाइड्रोजन एटम में वॉल्यूम में होगा, याद रखिएगा। तो स्मॉल वॉल्यूम कितना हो जाएगा बच्चों, four pi R square D R. Four pi R square elementary volume होता है स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट सिस्टम में, आप लोग जानते होंगे। और पोजीशन किसका निकाल रहे हैं, सॉरी एक्सपेक्टेशन वैल्यू बच्चों किसका निकाल रहे हैं, एवरेज वैल्यू आर का निकाल रहे हैं। आर का निकाल रहे हैं तो देखिए आर से भी अपने को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अब इसको देखिए लिमिट कहाँ से कहाँ होगा बच्चों, हाइड्रोजन एटम में जीरो से इन्फिनिटी होगा। क्यों? क्योंकि आर जो है बच्चों वो हमारा रिजल्टेंट वेक्टर है, तो उसका लिमिट माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी नहीं ले सकते हैं। अगर एक्स वाई जेड होता है तो उसका ले सकते हैं, लेकिन आर रिजल्टेंट वेक्टर है तो इसका इन्फिनिटी लिमिट क्या होगा बच्चों, जीरो से इनफाइनाइट होगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि साई वन जीरो जीरो का स्क्वायर कीजिए, यहाँ पे ये फैक्टर है साई वन जीरो जीरो, इसका स्क्वायर कीजिए दोस्तों, तो देखिए यहाँ से कितना आ जाएगा, वन बाई रूट पाई का स्क्वायर हो जाएगा दोस्तों, जिसको हमने यहाँ पे देखिए लिखा है। फिर वन बाई ए नॉट का पावर थ्री बाई टू, तो यहाँ एक पावर स्क्वायर लेंगे तो मल्टीप्लाई पावर टू भी हो जाएगा, देखिए हमने यहाँ लिखा है। उसके बाद ई का power minus R by A naught का स्क्वायर करेंगे तो क्या बन जाएगा, ई का power minus two R by A naught. उसके बाद ये आर बेचारा अपना रह गया और ये four pi R square D R रह गया। अब इसको अपने क्या करना है, कांस्टेंट को बाहर ले लेना है और आर वाले टर्म को अंदर ही रहने देना है, क्योंकि आर के रिस्पेक्ट में बच्चों क्या होगा, इंटीग्रेशन होगा। आप देख सकते हैं कि जो जो कट रहा था उसको मैंने यहाँ से काट दिया है, पाई पाई जैसे कट गया और बचा क्या बाहर में कांस्टेंट, ये देखिए फोर और ये ए नॉट क्यू बाहर आ चुका है। जीरो से इन्फिनिटी ई का power minus two R by A naught और ये देखिए यहाँ से आर स्क्वायर और यहाँ पे एक आर आर क्यू बन गया, ये दोनों मिलके तो आर क्यू डी आर। अब इस टर्म का क्या करना है बच्चों, इंटीग्रेशन करना है। इसके लिए अपने गॉसियन गामा फंक्शन इस्तेमाल करना पड़ेगा बच्चों। तो देखिए हम उसके लिए क्या एक सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, लेट ई का जो पावर है बच्चों two R by A naught, उसको अपन सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, let two R by A naught equal to Z. अब यहाँ से अगर इसको बच्चों डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये टू बाई ए नॉट को बच्चों अगर उधर ले जाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, ए नॉट बाई टू बन जाएगा, ठीक है। और ये आर का डी आर बन जाएगा और ये जेड का क्या बन जाएगा, डी जेड बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप देख सकते हैं कि हम लोग आर का वैल्यू भी निकाल सकते हैं। यहाँ से अगर आप आर का वैल्यू बच्चों निकालेंगे तो कितना आएगा, आर इज इक्वल टू आ जाएगा Z time A naught by two आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से अगर आप आर क्यू निकालेंगे बच्चों तो ये कितना हो जाएगा, आर क्यू यहाँ से आप निकालेंगे तो ये बन जाएगा Z cube A naught cube by eight. अब यहाँ से आप देख सकते हैं कि जो आर क्यू का वैल्यू है वो A naught Q Z cube by eight हो गया। अब यहाँ से थोड़ा सा हम क्या करेंगे, उसको इंटीग्रल में पुट कर देंगे। इंटीग्रल में जैसे ही पुट करेंगे तो four by A naught cube zero से इन्फिनिटी ई का power minus Z A naught cube Z cube by eight A naught by two D Z हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से आप देख सकते हैं कि four by A naught cube into A naught by four का पावर सिक्सटीन हो जाएगा और इंटीग्रेशन है जीरो से इन्फिनिटी ई का power minus Z Z cube D Z. बच्चों आप यहाँ से इसके बाद देख सकते हैं कि नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया है उसको। नेक्स्ट स्टेप में हमने इसको ए नॉट बाई फोर जीरो से इन्फिनिटी, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो जेड क्यू है उसको हमने क्या लिख दिया है, जेड का पावर फोर माइनस वन, क्या लिख दिया है, जेड का पावर फोर माइनस वन, और ये ई का power minus Z D Z, ठीक है। तो आप इसको इंटीग्रल को जीरो से इन्फिनिटी एक्स का पावर एन माइनस वन ई का power minus x d x, ये फार्मूला होता है बच्चों गामा फंक्शन का। इस फार्मूला का वैल्यू कितना होता है, अगर कोई इस तरह से फॉर्म में इंटीग्रल तो उसका वैल्यू होता है एन माइनस वन फैक्टोरियल, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि हमारा एन के जगह पे कौन है दोस्तों, ये एन एक्स का पावर एन माइनस वन होता है, तो ये जेड का पावर फोर माइनस वन है, तो एन के जगह फोर है, तो इसका इस पूरा इंटीग्रल का वैल्यू कितना हो जाएगा बच्चों, फोर माइनस वन फैक्टोरियल में, यानी कि थ्री फैक्टोरियल, ठीक है। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो देख सकते हैं A naught by four, four minus one factorial मतलब ए नॉट बाई फोर और ये थ्री फैक्टोरियल, तो A naught by four into three into two, three factorial का वैल्यू हो जाएगा three into two into one, one को हमने नहीं लिया, कोई मतलब नहीं उसका। तो फाइनली आंसर आ गया बच्चों three by two A naught. तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो हमारा ऑप्शन बी है वो क्या है, आर का सही एक्सपेक्टेशन वैल्यू का ऑप्शन है, that is three by two A naught. आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आइए देखते हैं next question. Given a one dimensional wave function psi x is equal to capital A e to the power minus a x square where alpha is greater than 0, the normalization factor A would be. पूछ रहा है कि जो नॉर्मलाइजेशन फैक्टर है दोस्तों वो ए कितना होगा। तो आइए इसको सिंपली नॉर्मलाइजेशन कंडीशन लगा लेंगे और सॉल्व कर लेंगे, देखते हैं इसका सॉल्यूशन। ओके, गिवन है ये wave function psi x equal to some constant capital A e to the power minus alpha x square where alpha is greater than zero. अपने को नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट ए का वैल्यू बताना है। अकॉर्डिंग टू नॉर्मलाइजेशन कंडीशन आप देख सकते हैं नॉर्मलाइजेशन कंडीशन हमने लगा दिया है माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी। देखिए यहाँ पे अभी एक्स है, आर नहीं है, जब आर रहेगा तो जीरो से इन्फिनिटी लेंगे, ठीक है। एक्स में अगर कुछ नहीं बोला है तो अपने से पूरा इंटायर रीजन लेंगे माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी, क्योंकि ये कंपोनेंट है। Mod of psi square d x, क्योंकि वेव फंक्शन को आप देख सकते हैं रियल है, तो यहाँ पे साई कंजुगेट इंटू साई करने का कोई लॉजिक नहीं है, सीधा अपने साई का स्क्वायर ले लिया हमने क्योंकि ये रियल फंक्शन है। तो psi square d x is equal to one. ये बच्चों क्या है, नॉर्मलाइजेशन कंडीशन। इस नॉर्मलाइजेशन कंडीशन को अपने यूज करेंगे और जो नॉर्मलाइजेशन फैक्टर ए है उसको निकाल लेंगे। तो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी मॉड साई का स्क्वायर बच्चों क्या हो जाएगा, ए का स्क्वायर देख पा रहे होंगे आप, ए स्क्वायर हो जाएगा, और ए का power minus alpha alpha x square को स्क्वायर करेंगे तो ए का power minus two alpha x square हो जाएगा, d x is equal to one, ठीक है। अब यहाँ से आप देख सकते हैं मॉड ए स्क्वायर कांस्टेंट है, उसको हमने बाहर ले लिया, और आप देख सकते हैं कि ये जो इंटीग्रल है बच्चों एक्सपोनेंशियल ए का power minus two alpha x square, ये एक इवन फंक्शन है। तो इवन फंक्शन है बच्चों, तो हम माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी को चेंज कर सकते हैं, जीरो से इन्फिनिटी और टू से हमने बाहर में मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अब ये क्या बन गया, ए का power minus two alpha x square d x equal to one. अब अपने को फिर से यहाँ पे बच्चों क्या करना है, गामा फंक्शन यूज करना है, तो उसके लिए फिर से हम यहाँ सब्सटीट्यूट करेंगे। ये जो आप देख रहे होंगे टू अल्फा एक्स स्क्वायर, उसको पुट कर लेंगे, let two alpha x square equal to z. तो यहाँ से बच्चों एक्स का वैल्यू आप इसको सॉल्व करके निकालिए, क्या आ जाएगा, root under z by two alpha. अब इसको डिफ्रेंशिएट भी कीजिए बच्चों। देखिए नेक्स्ट स्टेप में हमने लिखा है टू अल्फा तो कांस्टेंट है और एक्स स्क्वायर का टू एक्स डी एक्स हो जाएगा और जेड का राइट में डी जेड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से अपने को डी एक्स का वैल्यू निकाल लेना है, क्योंकि अपने को न्यू पैरामीटर जेड में हम लोग जा रहे हैं, एक्स से जेड में इंटीग्रेशन को कन्वर्ट कर रहे हैं। तो d x is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, d z by four alpha x. यहाँ से देखिए d z by four alpha और एक्स का वैल्यू यहाँ से देखिए बच्चों हमने यहाँ पुट कर दिया, कितना पुट कर दिया, root under z by two alpha. आगे देखिएगा आप इसको हम कैसे फर्दर सॉल्व कर रहे हैं। अब यहाँ पे हमने सब्सटीट्यूट कर दिया इसको, देखिए मॉड ए स्क्वायर टू बाहर में रह गया, जीरो से इन्फिनिटी ए का पावर माइनस जेड हो गया। सब्सटीट्यूट करने के बाद आप यहाँ देख पा रहे होंगे, और ये डी एक्स के जगह पे क्या रख दिया बच्चों हमने, d z by four alpha root under z by two alpha और इज इक्वल टू इधर राइट में कितना है बच्चों, वन है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं जो जो कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएगा, जैसे ए स्क्वायर टू पहले से बाहर में है, ये देखिए फोर अल्फ़ा यहाँ पे बाहर में आ चुका है। और यहाँ से आप देख पा रहे होंगे दोस्तों कि ये जो रूट अंडर टू अल्फ़ा है ये भी बाहर आ जाएगा, क्योंकि ये सबसे नीचे है तो ऊपर जाए चल जाएगा और बाहर आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा। तो अंदर में बचेगा जीरो से इन्फिनिटी ए का पावर माइनस जेड, और या जेड ये रूट जेड भी नीचे में है तो ये ऊपर चला जाएगा, तो जेड का power minus one by two और डी जेड और इज इक्वल टू वन। इसके बाद आप देख सकते हैं टू से यहाँ पे कट रहा था फोर, तो हमने देखिए काट दिया इसको। और आप देख सकते हैं यहाँ ऊपर में बच गया रूट अंडर टू अल्फ़ा और नीचे में टू अल्फ़ा, तो रूट टू अल्फ़ा से टू अल्फ़ा कटेगा तो नीचे में रूट टू अल्फ़ा बच जाएगा और ऊपर में ए स्क्वायर बचा हुआ है पहले से, तो बच गया finally a square by root two alpha और लिमिट है जीरो से इन्फिनिटी इंटीग्रेशन ई का पावर माइनस जेड। बच्चों जेड का पावर माइनस वन बाई टू को हम लोग इस फॉर्म में लिख सकते हैं जेड का power one by two minus one, क्योंकि one by two minus one भी कितना होता है बच्चों, माइनस वन बाई टू ही होता है, d z equal to one. इसको इसलिए किया ताकि अपन इसको गामा फंक्शन के फॉर्म में ला सके। बच्चों देख पा रहे होंगे आप यहाँ पे गामा फंक्शन जीरो से इन्फिनिटी ई का power minus x, x to the power n minus one d x का वैल्यू कितना होता है एन माइनस वन फैक्टोरियल या फिर गामा फंक्शन एन। और बच्चों गामा फंक्शन वन बाई टू का वैल्यू होता है रूट पाई। तो यहाँ से आप देख सकते हैं इसको उसी गामा फंक्शन का जो इंटीग्रल था ऊपर में उसके फॉर्म में अगर आप लिखेंगे तो ये गामा फंक्शन एन, एन के जगह पे कितना है बच्चों हमारा वन बाई टू है, यानी कि गामा फंक्शन वन बाई टू। चूँकि हम लोग फ्रैक्शनल नंबर का आ, वो नहीं फैक्टोरियल नहीं निकाल सकते हैं तो फिर उसके लिए सीधा गामा फंक्शन का वैल्यू यूज करेंगे। तो गामा फंक्शन वन बाई टू का वैल्यू होता है दोस्तों रूट पाई होता है, कितना होता है रूट पाई होता है, ठीक है। तो देखिए mod a square root two alpha root pi is equal to one, gamma function half का वैल्यू रूट पाई। तो यहाँ से मॉड ए स्क्वायर का बच्चों वैल्यू कितना हो गया under root two alpha by pi. तो यहाँ से मॉड ए का वैल्यू कितना हो गया बच्चों टू अल्फा बाई पाई। ये रूट का मतलब ऑलरेडी पावर वन बाई टू है और ये टू जा उठ के उधर जाएगा तो पावर और एक वन बाई टू हो जाएगा, तो finally power one by two into one by two one by four हो जाएगा। तो इस तरह से जो हमारा नॉर्मलाइजेशन कांस्टेंट ए था बच्चों उसका वैल्यू कितना आ गया टू अल्फा बाई पाई का पावर वन बाई फोर। तो इस तरह से हमारा इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन है दोस्तों क्या है option A two alpha by pi का पावर वन बाई फोर। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आइए देखते हैं next question. The plane velocity VP and group velocity VG of electromagnetic wave through a dispersive medium is given by. बच्चों हम इसका यहाँ पे थ्योरी नहीं देखेंगे, हम इसका सीधा यहाँ रिलेशन देखेंगे। ये wave velocity and phase velocity का बहुत ही फेमस फार्मूला है। ये इसका करेक्ट ऑप्शन बी है V G equal to V P minus lambda D V P by D lambda. बहुत बार ये पूछा गया एग्जाम में, इस रिलेशन को आप सीधा याद रखें और डेरिवेशन के लिए आप अपना notes वगैरह थ्योरी वगैरह देख सकते हैं। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 129 का ऑप्शन बी क्या है बच्चों, करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is eigen state of momentum operator. इनमें से कौन सा मोमेंटम ऑपरेटर का बच्चों क्या है, आइगन फंक्शन है, ठीक है, आइगन फंक्शन या आइगन स्टेट है, ठीक है, मोमेंटम ऑपरेटर का। तो आपको बताए थे कि आइगन वैल्यू इक्वेशन वाला कंसेप्ट यूज करना पड़ेगा कि अगर मान लीजिए आपके पास कोई ऑपरेटर ए है, उसको आप किसी आइगन स्टेट साई पे ऑपरेट कर रहे हैं और वो अगर कुछ real value lambda into वही स्टेट साई को अगर रिटेन कर दे रहा है तब इसको आइगन वैल्यू इक्वेशन बोलेंगे, और ये जो साई है उसको इस ऑपरेटर ए का आइगन स्टेट बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मोमेंटम ऑपरेटर को ऑपरेट करना है और बताना है कि कौन इसका आइगन स्टेट है। तो जो इस आइगन वैल्यू इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, सबके साथ एक एक करके ऑपरेट करेंगे, जो सेटिस्फाई करेगा वही इसका आइगन स्टेट होगा। तो हिट एंड ट्रायल मेथड यहाँ पे लगाना है बच्चों, लेकिन हम इसका सीधा यहाँ पे आ, हमको पता है आंसर, तो हम इसको सीधा ए सॉल्व करते हैं, बाकी आप तीन सॉल्व करें और इसको गलत प्रूव करने का कोशिश करें, इससे आपका कंसेप्ट बिल्ड होगा दोस्तों। तो आइए ऑप्शन ए को हिट एंड ट्रायल मेथड से अपन सॉल्व करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये देखिए आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि मोमेंटम ऑपरेटर का वैल्यू आपको पहले पता होना चाहिए। मोमेंटम ऑपरेटर का दोस्तों वैल्यू होता है माइनस आई का एच कट दो by do x. Eigen value equation है कि operator A psi equal to lambda psi. इस ऑपरेटर पी को बच्चों ऑपरेट करके हिट एंड ट्रायल मेथड से देखना है। हमने ऑप्शन ए को चूज किया है। ऑप्शन ए में क्या था, wave function eigen state cos k x plus i sine k x, हमने इसको साई मान लिया, ठीक है। Let psi equal to cos k x plus i sine k x. अब इस मोमेंटम ऑपरेटर पी को इस साई पे देखिए हम ऑपरेट कर रहे हैं, तो ये कितना दे देगा, देखिए minus I h cut constant वो बाहर रह गया और do by do x of ये जो साई है, तो do by do x of cos k x plus i sine k x. अब यहाँ से आप देख सकते हैं माइनस आई एच कट, और जैसे आप do by do x of करेंगे इस अंडर ब्रैकेट टर्म का, तो आप यहाँ देख सकते हैं कॉस के एक्स का बच्चों डिफ्रेंसिएशन कितना हो जाएगा, माइनस साइन के एक्स, और के कोफिशिएंट के एक्स का जब करेंगे तो एक्स चूंकि एक्स के रिस्पेक्ट में हो रहा है तो के बाहर आ जाएगा constant, plus do by do x of i sine k x करेंगे तो आई तो रह जाएगा कांस्टेंट है, और साइन के एक्स का बच्चों कॉस के एक्स हो जाएगा, और जब के एक्स का करेंगे चेन रूल से तो के भी बाहर में आएगा कांस्टेंट, ठीक है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ पे माइनस कॉमन ले लिया है और के कॉमन ले लिया है। जब आप माइनस कॉमन ले लेंगे तो बाहर में ये प्लस आई एच कट हो जाएगा और के भी बाहर आ चुका है, तो बचेगा sine k x minus i cos k x, ठीक है। और चूंकि आई स्क्वायर का वैल्यू कितना होता है बच्चों, माइनस वन। अब हम इस आई को अंदर कर दे रहे हैं, आई को जैसे अंदर कीजिएगा तो ये बन जाएगा आई साइन के एक्स और ये minus i i i square और cos k x. I square का वैल्यू बच्चों कितना होता है, माइनस वन। तो माइनस वन जैसे आप रखेंगे तो देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या बन जा रहा है, h cut k into i sine k x, ये आई स्क्वायर क्या बन गया माइनस वन, तो ये माइनस वन दे देगा, तो यहाँ ऑलरेडी माइनस है तो ये प्लस वन हो जाएगा, तो प्लस और ये कॉस के एक्स, ठीक है। तो बच गया h cut k i sine k x plus cos k. आप यहाँ से देख सकते हैं बच्चों कि ये किस फॉर्म में आ गया और यही हमारा क्या साई है, यस साई है। तो पी साई एल एच एस में था और आर एच एस में क्या आ गया, h cut k into psi, h cut k into psi. और एच कट के क्या है बच्चों, एक रियल रियल वैल्यू है। तो देखिए आप पी ऑपरेटर को जब इस साई पे, साई मतलब इस i sine k x plus cos k k x पे ऑपरेट किया बच्चों, तो कुछ रियल वैल्यू एच कट के दिया, साथ में हमको साई को क्या कर दिया, रिटेन कर दिया।
तो इसको आइगन, ये आइगन वैल्यू इक्वेशन को सेटिस्फाई किया और इसका मतलब है कि इसका आइगन वैल्यू एच कट के है और इसका आइगन स्टेट दोस्तों क्या है, साई है, और साई मतलब cos k x plus i sine k x. तो इस तरह से अपन कह सकते हैं कि मोमेंटम ऑपरेटर का cos k x plus i sine k x क्या है बच्चों, आइगन स्टेट या आइगन वेक्टर है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का जो हमारा बेस्ट ऑप्शन है या करेक्ट ऑप्शन है वो क्या है बच्चों, ऑप्शन ए है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है which of the following operators is not linear operator. इनमें से कौन सा लीनियर ऑपरेटर नहीं है। बच्चों मोमेंटम जो है डो बाई डो एक्स एक आई माइनस आई एच का डो बाई डो एक्स जो है वो एक लीनियर ऑपरेटर है। पेरिटी ऑपरेटर भी बच्चों लीनियर ऑपरेटर है और एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर जो है बच्चों वो भी क्या है, पेरिटी, लीनियर ऑपरेटर है। बच्चों ये जो टाइम रिवर्सल है ये नॉन लीनियर ऑपरेटर है, ठीक है। टाइम रिवर्सल क्या है, नॉन लीनियर ऑपरेटर है। ये भी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था, आपको याद रखना है। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, time reversal. Time reversal is non linear और एंटी लीनियर ऑपरेटर। बाकी पेरिटी, मोमेंटम और एंगुलर मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम और एंगुलर मोमेंटम, ये सब लीनियर ऑपरेटर हैं। आप इसको याद रखें, बहुत सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं डायरेक्ट कि लीनियर ऑपरेटर इनमें से कौन है, तो ये ऑप्शन भी आप याद रखें, इनका आपको सहायता मिलेगा। इसी के साथ इस लेक्चर को यहाँ पे एंड करते हैं। Thank you.